यूनियन टेरिटरी लद्दाख का फॉर्मेशन के बाद से एक मेजर इशू ये आता रहा है कि लोगों की जो सरकारी नौकरियों में रिक्रूटमेंट के लिए क्या प्रयास किए जा रहे हैं। तो इसके बारे में मैं आप सभी को अपडेट देना चाहता हूँ। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब 2019 में ये नई यूनियन टेरिटरी बनी, तो एक तो हमें एकदम अफ्रेश सभी चीज़ें करनी पड़ी और एक कोई जो है ट्रांजिटरी अरेंजमेंट्स कम ही रहे, तो उसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कतें आई। लेकिन जो भी दिक्कतें थी इसमें रिक्रूटमेंट प्रोसेस को शुरू करने में, उस पर जो है प्रोग्रेस कर ली गई है और अब हम लोग सभी तरह से रिक्रूटमेंट करने के लिए तैयार हैं। चाहे वो चूँकि रिक्रूटमेंट एक ऐसा प्रोसेस है, टेक्निकल प्रोसेस है, जिसमें कि पहले जितनी सारी प्रिपरेटरी अरेंजमेंट्स हैं वो करनी होती है, चाहे रिजर्वेशन रूल्स को नोटिफाई करने को लेकर हो, रेजिडेंट ऑर्डर को हो, अपॉर्शनमेंट जो पोस्टों की होनी है, लोगों की होनी है, वो सब तक सभी चीज़ें कंप्लीट नहीं होती हैं, तब तक ना तो आप वैकेंसी असरटेन कर सकते हैं, ना रोस्टर प्रिपेयर कर सकते हैं। उसी तरह से हमें सभी जो रिक्रूटमेंट रूल्स थे वो भी हमें फ्रेम करने थे और सभी जो इवन की जो सर्विस स्ट्रक्चर है वो भी क्रिएट करने थे। तो वो सभी चीज़ें अभी पूरी कर ली गई हैं। जैसे कि आपको पता है कि हमारे जो रिजर्वेशन रूल है लद्दाख के लिए, वो नोटिफाई कर दिया गया है और उसके साथ ही साथ जो लद्दाख का रेजिडेंट सर्टिफिकेट ऑर्डर है 2021 में, उसको भी इशू कर दिया गया और अब लोग रेजिडेंट सर्टिफिकेट इशू भी करवा रहे हैं। साथ ही सबसे बड़ा इशू था कि हमें पोस्टों का और लोगों का जो ट्रांसफ़र था J&K से अपॉर्शनमेंट का, वो काफ़ी समय से पेंडिंग था। तो 19,878, 19,878 post जो है वो अब यूटी ऑफ लद्दाख को एलोकेट हो गई। उसके बाद 2,839, 2,839 और भी post जो है आ गई हैं। तो इस तरह से लगभग हमारे पास 21-22 हज़ार से ऊपर के करीब हमारे पास post आ गई हैं। और इसके अभी थोड़ी से कुछ और post अभी ट्रांसफ़र होने बाकी है, लगभग 104 नॉन गजेटेड के और 382 जो है, 104 गजेटेड के और 382 नॉन गजेटेड की post अभी भी आनी है, पर वो कोई हमारे लिए ऑब्स्टेकल नहीं है और वो हम करस्पॉन्डेंस कर रहे हैं, उस पर भी काम चल रहा है। लेकिन जो है लगभग 23,000 से भी ज़्यादा पोस्टें जो आ गई हैं, अगर मैं कहूँगा कि ये जो है अपने आप में एक, जो अगर all India level पे देखें और पर जो है पॉपुलेशन रेशियो से देखें तो ये one of the maximum in the country है कि जहाँ पॉपुलेशन से एम्प्लॉयमेंट का रेशियो जो है सरकारी एम्प्लॉयमेंट का, वो भी यूटी एडमिनिस्ट्रेशन की मैं बात कर रहा हूँ, मैं सेंट्रल गवर्नमेंट post जो है उनकी बात नहीं कर रहा हूँ और दूसरे जो पब्लिक सेक्टर है उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, जहाँ भी हमारे लोग हैं, चाहे बैंक में हो या आर्मी में हो और CRPF में हो या पैरामिलिट्री में हो, तो वो हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं। जो सिर्फ यूटी एडमिनिस्ट्रेशन की post है, तो वो one of the highest अगर पॉपुलेशन रेशियो के हिसाब से हम देखेंगे और अगर हम जितने घर हैं, हाउस होल्ड हैं, तो देखें तो लगभग हर दूसरे घर में एक सरकारी मुलाजिम जो है हमारे यहाँ इतनी post है कि वो जो है हो सकता है। उसके बाद जो दूसरा एक मेजर इशू था कि जब तक हम इन पोस्टों पर जो हमारे लोग यहाँ काम कर रहे हैं उनका अपोर्शनमेंट ना हो जाए, उन लोगों के ट्रांसफ़र ना हो जाए, तब तक एग्जैक्टली वैकेंसी वर्कआउट नहीं की जा सकती थी। कि अगर हमारे पास 23,000 post है और लोग कितने हैं जो यहाँ पर ट्रांसफ़र होके आए हैं, तो अभी आपको जैसा कि पता है कि 11,179 एम्प्लॉइज़ का अपोर्शनमेंट अभी पिछले दिनों जम्मू कश्मीर सरकार ने कर दिया और मोस्टली उसमें जो हमारे लोग यहाँ थे और जो लोग बाहर लद्दाख के लोग थे उनको भी जो है J&K में पोस्टेड थे उनको भी भेजा गया। अभी लगभग 3,369, 3,369 एम्प्लॉइज़ का अभी पेंडिंग है अपोर्शनमेंट। उसमें कुछ वेरिफिकेशंस चल रही है, वेरिफिकेशंस कुछ कागज़ मांगे गए हैं तो वो हम करके भेज रहे हैं, तो वो भी बहुत जल्द पूरा हो जाएगा। तो लेकिन मैं कहूँगा वो भी अभी उतना मेजर ऑब्स्टिकल नहीं है हमारे लिए। और ये जो है, जो अभी हमारे पास डेटा आ चुका है, उसके बेसिस पे हमने जो है वैकेंसीज वर्कआउट करनी शुरू कर दी है। उसी के साथ ही जो सबसे एक अदर दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा था कि जो रिक्रूटमेंट रूल्स की जो है फॉर्मेशन, वो बहुत ज़रूरी था, बिकॉज़ अगर रिक्रूटमेंट रूल्स बनाए बगैर हम जो एडवर्टीजमेंट नहीं कर सकते थे post की। तो वो आपको मैं बता दूँ, 36 जो है रिक्रूटमेंट रूल्स अभी तक वो हो चुके हैं, फाइनलाइज हो चुके हैं। केवल माइनर कुछ छोटे-छोटे डिपार्टमेंट्स के हैं तो वो पेंडिंग रह गए हैं, तो उसको भी हम बहुत जल्दी कर रहे हैं, लेकिन मेजर जो सभी डिपार्टमेंट्स हैं वो कवर कर लिए गए हैं। और ये सभी नॉन गजेटेड के हैं, सबॉर्डिनेट के हैं, और गजेटेड जो सर्विसेज के हैं, जो रूल्स हैं, वो भी बहुत जल्द फ्रेम करके कर दिए जा रहे हैं, बिकॉज उनको जो है अप्रूवल के लिए हमें MHA भेजना होगा, तो उसके भी हमारी तैयारी कर ली गई है और बहुत जल्द उसको भी हम भेज देंगे, तो गजेटेड के भी रूल्स अप्रूव हो जाएंगे। इसके साथ ही अगला इशू था कि रिक्रूटमेंट एजेंसीज कौन होंगी, कैसे करेंगी और किस तरह से रिक्रूटमेंट प्रोसेस चलाया जाएगा। तो आपको पता है कि district cadre post के लिए already Ladakh Autonomous Hill Development Council Act में डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स का प्रोविज़न है, तो दोनों डिप्टी कमिश्नर्स के चेयरमैनशिप पे district boards already functional हैं और वो रिक्रूटमेंट कर भी रही हैं। इसके साथ ही UT divisional level की जो post है उसके लिए staff selection commission ने अपनी अप्रूवल दे दी है और उनके साथ हमारी दो तीन मीटिंग्स हुई हैं। हमारे एडवाइज़र साहब के साथ भी उनकी मीटिंग्स हुई और पिछले दिनों हमारे होम सेक्रेटरी साहब ने भी इसको रिव्यू किया है। तो अब पूरी तरह से जो Staff Selection Commission है वो उसके लिए तैयार है और हम उनको सारी post रेफ़र कर रहे हैं। 31 अक्टूबर तक जो है उनको हम लगभग 1031 post जो है इमीडिएटली रेफ़र कर देंगे, ताकि जो है उसकी अगले फरवरी मार्च तक जो है उनकी नोटिफिकेशन हो जाए और प्रोसेस स्टार्ट हो जाए। वो post आइडेंटिफाई कर ली गई हैं और साथ ही साथ में उन पर जो है उनके लिए जो रिक्विजिशन बनाने का काम है और जो उसमें फॉर्मेलिटीज़ करने का काम है वो भी लगभग पूरा कर लिया गया है। तो ये हम उसके लिए पूरी तरह से तैयार हैं। उसके अलावा डिस्ट्रिक्ट जो कैडर post है उनके लिए डिप्टी कमिश्नर्स को भी डायरेक्शंस दे दी गई है और वो भी लगभग 800 से 900 के करीब post ऐसी होंगी जो कि वैकेंसीज़ जो है उन्होंने वर्कआउट की है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जो लेह और करगिल में अपने इंडिविजुअल लेवल पे जो है वैकेंसीज़ एडवर्टाइज़ की जाएंगी। उसके साथ ही साथ में पुलिस की जो है Ladakh Police Subordinate Service Recruitment Board बन चुका है और उसमें लगभग 213 post की जो है नोटिफिकेशन हो गई है और उसमें जो है उसमें कुछ थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम्स थी जो कि एप्लीकेशंस इनवाइट करने के लिए, उनको भी अब दूर कर दिया गया, तो उसमें भी एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगी। इसके अलावा जम्मू कश्मीर बैंक के भी कुछ post हैं जिसकी कि एडवर्टीजमेंट हो चुकी है और उस पर भी प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। पर इस दौरान भी जो है रिक्रूटमेंट ऐसा नहीं था कि यहाँ पर रुका हुआ था लद्दाख में। 604 जो है जो लोग हैं वो हमने कंट्रैक्चुअल जो है भरे हैं। उसके अलावा 613 लोग जो है रेगुलर भरे हैं। 613 वैकेंसीज़ पे रेगुलर अपॉइंटमेंट हुई है लेह और करगिल में जो पुरानी एडवर्टीजमेंट्स थी और उनको फाइनलाइज करके उन पर रिक्रूटमेंट कंप्लीट की गई है। और जो 604 के करीब जो लोग हैं उनको कंट्रैक्चुअल जो है पोस्टों पे, चाहे जेईज़ हैं, नर्सेज हैं, ऑफिस असिस्टेंट है, लॉ ऑफिसर्स हैं, इनको लगाया गया है। और एक बड़ा कन्फ्यूजन जो लोगों में चलता है कि ये शायद रेगुलर post के अगेंस्ट है, तो ये मैं आपको बहुत क्लैरिटी के साथ बताना चाहता हूँ कि जो कॉन्ट्रैक्चुअल में जो लोग लगे हुए हैं ये रेगुलर post के अगेंस्ट नहीं होते हैं, रेगुलर वैकेंसी पे हमारा उसका कोई असर नहीं होता है। ये एक तरह से इन एडिशनल होते हैं। तो जब तक चूँकि हम रेगुलर वैकेंसी रेफ़र करके और उस पर एडवर्टीजमेंट ना शुरू करते हैं, तब तक जो है हमें जहाँ जहाँ ज़रूरत है हम उसको एडिशनल जो है post को एडवर्टाइज़ करके और उस पर हम लोगों को लेते हैं, तो उस तरह से ताकि एडमिनिस्ट्रेशन का काम भी चलता रहे और लोगों को कुछ एम्प्लॉयमेंट भी मिल जाए। उसके अलावा मैंने आपको बताया जैसा कि फ्रेश वैकेंसी जो है UT level post की लगभग 1031 post की जो है रेफरेंस हम कर रहे हैं by December 31 to the Staff Selection Commission और डिस्ट्रिक्ट लेवल की लगभग 800 से 900 करीब, जो कि दोनों डीसीज वर्कआउट कर रहे हैं, तो इतनी post लगभग वो भी एडवर्टाइजमेंट हो जाएगी। कुछ हमारी post जो है हाई कोर्ट में जो है स्टे ऑर्डर है, 200 करीब 213 post 290 post जो कि हाई कोर्ट जम्मू एंड कश्मीर ने स्टे ऑर्डर लगाया हुआ है, तो हम उसको भी परस्यू कर रहे हैं। और आप सभी को पता है कि अभी 2 साल की रिलैक्सेशन इन जनरल सभी को दी गई है एज की, ताकि जो है अभी जो एडवर्टीजमेंट प्रोसेस शुरू हो, उसमें जो लोग पिछले 1-1.5 साल में अप्लाई नहीं कर पाए थे, तो उनको भी एक मौका मिलेगा अप्लाई करने का। इसके अलावा जो यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने और एमएचए ने बहुत से ऐसे डिसीजन लिए हैं जो एम्प्लॉइज़ की बेहतरी के लिए है, बेनिफिट्स के लिए है। और आपको पता है कि ये वैकेंसीज़ हमारी केवल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की ही नहीं होती हैं, प्रमोशन कोटा की भी होती हैं। तो हमने इसीलिए पिछले कुछ समय से काफ़ी जो है हमने स्टॉप गैप अरेंजमेंट करके काफ़ी एम्प्लॉइज़ का एलिवेशन भी किया है। और चाहे ये फाइनेंस डिपार्टमेंट में हो देखें या प्लानिंग में देखें, स्कूल एजुकेशन में, इंजीनियरिंग में बहुत से हमने AEEs को जो है एक्सीएंस बनाया, एक्सीएंस को SE बनाया है। जो हमारे सीनियर मास्टर्स थे उनको हमने लेक्चरर्स बनाए हैं। और उसी तरह से अकाउंट ऑफिसर्स को जो हमारे AAOs थे उनको अकाउंट ऑफिसर्स बनाए हैं। तो रूरल डेवलपमेंट में भी इसी तरह से फॉरवर्ड मूवमेंट हुई है। तो ये भी एक प्रोसेस पैरेलली शुरू हो गया है। और अभी साथ ही साथ में हर डिपार्टमेंट का अपना जो, चूँकि काफ़ी एक यहाँ पर जो मैं कहूँगा पर्सनल मैनेजमेंट जो है, स्पेशली HR मैनेजमेंट में जो डॉक्यूमेंटेशन का काम था वो काफ़ी पुअर रहा है। तो उसकी वजह से हमें समय भी लगता है, क्योंकि सर्विस बुक्स को अपडेट नहीं करी गई हैं या जो है रोस्टर्स प्रॉपर नहीं बनाए गए हैं, तो उन सबको जो है हम ठीक करा रहे हैं। और इस काम में थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन ये काम भी पैरेलली साथ-साथ में चल रहा है, तो जिससे कि अब जो एम्प्लॉइज़ हैं उनके फास्टर प्रमोशंस भी हो रही है। साथ ही साथ आपको पता है कि जैसे ही यूटी बनी है, बहुत से सेंट्रल गवर्नमेंट के जो बेनिफिट्स थे वो हमारे एम्प्लॉइज़ को जो है यहाँ पर उपलब्ध है। सेवेंथ पे कमीशन तो पहले से ही लागू हो चुका था। उसके अलावा यहाँ पर स्पेशल कंपनसेटरी जो रिमोट लोकेलिटी अलाउंस है वो भी हमारे एम्प्लॉइज़ को मिलना शुरू हो गया है। वो लगभग 3000 रुपये पर मंथ होता है। और उसके अलावा जो है स्पेशल ड्यूटी अलाउंस मिलता है, वो भी 10% के करीब होता है, वो भी इनको मिलना शुरू हो गया। ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलना शुरू हो गया। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस जो पहले नहीं मिलता था वो भी मिलना शुरू हो गया। और लीव ट्रैवल कंसेशन जिसकी वजह से जो है कहीं अगर ट्रैवल करना होता था बाहर हमारे एम्प्लॉइज़ को, तो वो नहीं उपलब्ध हो पाता था, तो वो भी अब उपलब्ध होने लग गया है। और इसके अलावा तो आप सबको पता ही है कि जो लद्दाख के रहने वाले हैं और यहाँ के एम्प्लॉइज़ हैं उनको इनकम टैक्स में ऑलरेडी एग्जेम्पशन है। उसके अलावा जो है एम्प्लॉइज़ को इनकरेज करने के लिए हमने स्टेट अवार्ड भी शुरू किया है, जिसमें कि पब्लिक सर्विस का कंपोनेंट भी है और जो अच्छा एम्प्लॉइज़ परफॉर्म कर रहे हैं उनको स्टेट अवार्ड से भी नवाजा जा रहा है। साथ ही साथ प्रॉपर ट्रांसफ़र पॉलिसी भी अब जो है नोटिफाई कर दी गई है, जिसकी वजह से जो एम्प्लॉइज़ का जो ट्रांसफ़र है वो भी सही टाइम पे हो जाए और सही अथॉरिटी से हो जाए, ताकि किसी तरह का कन्फ्यूजन ना रहे एम्प्लॉइज़ को और बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन मिल सके। उसी तरह से सिंप्लीफिकेशन, एडमिनिस्ट्रेशन की सिंप्लीफिकेशन के लिए और एफिशिएंसी के लिए भी हमने बहुत से टेक्नोलॉजी बेस्ड ऑटोमेशन का काम भी किया है। आपको पता है पूरे सेक्रेटरिएट में ई ऑफिस पे काम शुरू हो गया है, जिसकी वजह से फाइल्स की मूवमेंट बहुत फास्ट हो गई है और साथ ही साथ में किसी तरह का जो है उसमें किसी तरह का इसमें चेंजेस करना है या post या फाइल्स की फाइल जो है गायब हो जाने जैसी समस्या हमारी ख़त्म हो गई है। उसके अलावा ई-गजट जो है हमारा already in place है। साथ ही साथ बहुत से और भी दूसरे जो हमारे ई-गवर्नेंस के प्रोजेक्ट्स हैं वो चल रहे हैं। पब्लिक ग्रीवांस रिड्रेसल के लिए CP Gram already in place है। कोई भी जो हमारा सिटीजन है वो CP ग्राम पर जा कर के अपनी जो है वो रख सकता है, अपनी कंप्लेंट्स कर सकता है, अपनी ग्रीवांस रख सकता है, जिसका disposal time bound manner में किया जाता है। साथ ही साथ चूँकि हमारे पास जो एम्प्लॉयज़ हैं, थोड़ा उसमें कैपेसिटी बिल्डिंग की ज़रूरत थी, तो काफ़ी बड़े पैमाने पर capacity building programme भी शुरू किए गए हैं, जो कि आपने समय-समय पर कवर किया है। चाहे हमने DARPG की मदद से किया हो, Indian Institute of Public Administration की मदद से किया हो, ISTM, Indian Institute of Secretarial Training की मदद से किया है। तो बहुत से ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू हो चुके हैं। एजुकेशन सेक्टर में बहुत से ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहे हैं और नॉर्मल एम्प्लॉयज़ के लिए स्पेशली चूँकि बहुत से रूल्स नए थे, जनरल फाइनेंशियल रूल्स और दूसरे रूल्स जो है वो काफ़ी नए थे, तो उनके लिए भी जो है ट्रेनिंग प्रोग्राम का हुआ। और बहुत से हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो बाहर भी ट्रेनिंग के लिए भेजे जा रहे हैं और ताकि जो है उनकी कैपेसिटी बिल्ड हो। और साथ ही साथ में बहुत से हमें जो एक्सपर्ट कंसल्टेंट्स हैं उनकी हम मदद ले रहे हैं, ताकि हमारे लोगों को जो है एक सपोर्ट मिले, hand holding support मिले और एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी बढ़े और डिस्पोजल्स जो है वो काफ़ी तेज़ हो सके।
दिसंबर और जनवरी में more than 1000 post का एडवर्टाइजमेंट हो जाएगा। इससे
1000 केवल यूटी लेवल की और लगभग 800 से 900 डिस्ट्रिक्ट लेवल की भी हमने है, हो सकता है वो दिसंबर से थोड़ा आगे जाए, लेकिन वो भी जनवरी फरवरी तक हो जाएंगे।
जी, so apart from that, UT और बोथ डिस्ट्रिक्ट लेवल में काफ़ी सारे post वेकेंट है, जो आपको पता है कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हर स्पीचेस में भी बोल रहे हैं, और ये सारे रिक्रूटमेंट एक फेज्ड मैनर में जाएगा कि किस तरह से जाएगा?
ये बिल्कुल फेज्ड मैनर में ही होगा। पहले अभी जो अभी हमने बताई है फिगर आपको, ये लगभग अभी तो इमीडिएटली तैयार है। उसके बाद मैंने जैसे बताया कि एम्प्लॉयज़ की हमने एक प्रोग्रेशंस कर रहे हैं, उनकी प्रमोशंस कर रहे हैं, तो जब प्रमोशन होगी तो फिर से पोस्टें वैकेंट हो जाएंगी, तो वो काफ़ी पोस्टें फिर से जो है निकल आएंगी आने वाले 6 महीने और 7 महीने के बाद, तो वो फिर से आएंगी। तो इस तरह से एक लगातार प्रोसेस चलता रहेगा।
सर, ये रिक्रूटमेंट रूल्स और रेजिडेंस सर्टिफिकेट रिसेंटली इशू हुआ, तो इतना देर क्यों लगा, लोगों का ये मानना है सर।
देखिए, रिक्रूटमेंट रूल्स एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है और आपको पता है जम्मू कश्मीर में एक बहुत लंबे समय से ये जो है इशूड है और उसमें बहुत सी करेक्शंस की गई हैं और उन करेक्शंस का इनकॉर्पोरेशंस करके उसको अपडेट करके इशू करना और उसको पूरा फाइनेंशियली और टेक्निकली वेट करना, ये बहुत ज़रूरी होता है। अदरवाइज़ उसमें क्या होता है, एम्प्लॉयज़ में बहुत सा जो है ये लीगल इश्यूज़ बन जाते हैं, फिर लोग कोर्ट में चले जाते हैं, स्टे हो जाता है। तो उस प्रोसेस को बचाने के लिए इसको बहुत अच्छे तरीके से गो थ्रू करके उसको क्लियर करना था और उसके लिए एक एम्पावर्ड कमेटी भी बनाई गई थी, और उस एम्पावर्ड कमेटी के थ्रू अप्रूव होकर के वो सारे भी रिक्रूटमेंट रूल सभी के सभी अब तैयार हैं।
रिगार्डिंग आउटसोर्सिंग सर, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ आउटसोर्स थ्रू आए हैं, so what is the plan? ये सारे एब्जॉर्ब हो जाएंगे या?
नहीं, एब्जॉर्प्शन का कोई ऐसा सिस्टम नहीं होता है। ये फ्रेश रिक्रूटमेंट में जब वो करेंगे, वो अप्लाई करेंगे और जिनकी सिलेक्शन होगी वो रेगुलर रिक्रूट में आ जाएंगे।
सो इससे पहले फिर जो आउटसोर्सिंग में तो लोगों में काफ़ी सारे एक इश्यूज आए थे कि आउटसोर्सिंग में ट्रांसपेरेंसी नहीं है एंड ऑल this, तो
बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। अगर कहीं किसी तरह का किसी को भी संदेह है तो वो उसको जो है आरटीआई है, उसमें जाके इंस्पेक्ट कर सकता है, देख सकता है। बल्कि हमने प्लान किया है कि उस आउटसोर्सिंग से रिलेटेड जितने कागज़ हैं उनको भी हम वेबसाइट पर लोड कर देंगे ताकि everybody can see it. It's a completely transparent process.
Sir, recently जो वेरियस डिपार्टमेंट के लोग डेली वेजर्स धरने पे बैठा है रेगुलराइजेशन के लिए, तो उनका क्या स्टेटस है? क्या वो लोग प्रॉपर चैनल पहले डेली वेजर्स पे लिया गया है, क्या बैकडोर एंट्री हो, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
देखिए, इसके लिए मुझे ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। ये आप सभी लोगों को स्वयं पता है कि जो है ये 1994 में, मार्च 1994 के बाद से डेली वेजर्स को लगाना पूरी तरह से बैन कर दिया गया था। लेकिन जम्मू कश्मीर में वो उस तरह से बहुत से लोग लगाए जाते रहे। बीच में कुछ ऐसे भी ऑर्डर्स हुए जिससे कि जिसका आड़ लेकर के उसको बहुत से वैकेंसी लोगों को क्रिएट किया गया। लेकिन 2015 के बाद से completely finance department erstwhile Jammu Kashmir ने इसको पूरी तरह से बैन कर दिया था। तो दूसरी चीज़ है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की डायरेक्शंस बहुत क्लियर है कि बगैर इक्वालिटी का जो है वो प्रिंसिपल फॉलो किए हुए जो भी एंट्री होती है, जो भी किसी को अगर हम पब्लिक एम्प्लॉयमेंट देने की कोशिश करते हैं तो वो प्रॉपर नहीं होता है और वो जो है इलीगल माना जाता है। तो आज की तारीख में अगर हम देखें तो उनकी जो है स्टेटस जो है इलीगल की ही है। अब उसमें चूँकि एक ह्यूमैनिटेरियन इशू भी है, तो इसलिए यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने एक fact finding committee बनाई है। Fact finding committee ने अभी अपना जो है प्रिलिमिनरी डेटा इकट्ठा करने का काम कर लिया है। उसके बाद अब इस डेटा की जो है ऑडिट होगी और ऑडिट के बाद जो एग्जैक्टली, क्योंकि अभी आपको इसका यही नहीं पता है कि नंबर कितने हैं, किस तरह की अपॉइंटमेंट है, किस बेसिस पे की गई है, उसकी अप्रूवल है या नहीं है, तो वो सभी चीज़ों को एग्जामिन करने की ज़रूरत है। तो उस पर काम चल रहा है और जब वो चीज़ें हो जाएंगी तो fact finding committee की रिपोर्ट के बाद उस पर सूटेबल डिसीजंस लिए जाएंगे।
सर, यूटी एडमिनिस्ट्रेशन में मैन पावर शॉर्टेज के कारण जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ के ऊपर बहुत सारे वर्कलोड था, स्पेशली सेक्रेटरीट में, तो उनका कोई वर्क पीरियड होता है कि इतने बजे से इतने टाइम करना है, कि कोई लिमिट नहीं होता है, जहाँ से सुबह से लेके रात 1:30 बजे तक काम करें?
देखिए, एक जो है ये सरकार में जब हम लोग ज्वाइन करते हैं तो हम 24 घंटे के मुलाजिम होते हैं, ठीक है, जब हम पहले दिन ज्वाइन करते हैं, तो इसलिए कभी-कभी ऐसी ज़रूरत आन पड़ती है कि कभी जो है हमें देर तक भी काम करना पड़ता है, पर इससे किसी एम्प्लॉइज़ को कोई प्रॉब्लम नहीं है और सभी स्वेच्छा से काम करते हैं। और वर्क टाइमिंग जो है ऑलरेडी नोटिफाइड है, लेकिन जब कभी ऐसी होती है, जब वीआईपी विजिट्स होती हैं, पार्लियामेंट सेशन में होता है, बहुत से क्वेश्चंस जो है पब्लिक इंपॉर्टेंस को उठाए जाते हैं, तो चूँकि सरकार जो है वो एक पब्लिक इंपॉर्टेंस का इंस्टीट्यूशन है, तो इसलिए यहाँ पर बहुत सी बार जो है हम ऐसा नहीं कह सकते कि सैटरडे को काम नहीं करेंगे या संडे को काम नहीं करेंगे, हमें काम करना होता है। तो वो उसमें जो है किसी को किसी तरह की दिक्कत नहीं, उसके लिए रूल रेगुलेशंस बने हुए हैं।
सर, फिर ये जो अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी सारे हैं, तो उनको आप आखिर में क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो उस सेक्टर का मेरा वो नहीं है, एम्प्लॉयमेंट किसी और सेक्रेटरी साहब देखते हैं, लेकिन सीधी सी बात है कि किसी भी दुनिया में हर जगह पर पब्लिक एम्प्लॉयमेंट जो है, सरकार में जो एम्प्लॉयमेंट होती है, वो बहुत मिनिस्क्यूल परसेंटेज होती है, बहुत थोड़ा होता है। और जो है, जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और प्राइवेट सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट और जो दूसरे इंडस्ट्रीज़ में जो एम्प्लॉयमेंट होती है, वो ज़्यादा होती है। तो आज की तारीख में चूँकि यहाँ पर टूरिज़्म की वजह से और दूसरे कारणों से भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी हैं और उसके लिए स्किल डेवलपमेंट पर काफ़ी जोर दिया जा रहा है। अभी स्कूल्स में भी हमने वोकेशनल कोर्सेज़ काफ़ी शुरू कर दिए हैं, 30 के करीब स्कूलों में वोकेशनल कोर्सेज़ भी चालू हो गए। तो हमें आने वाली जनरेशन्स को उसके लिए तैयार करना पड़ेगा। आप सबको पता है कि 19 अक्टूबर 2019 को हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने लाल किले से एक नई फ्लैगशिप स्कीम की शुरुआत की, जिसको हम जल जीवन मिशन के नाम से जानते हैं। और ये अपने आप में एक तरह की पहली और एक बहुत ही फ्लेक्सिबल स्कीम थी। रादर, इसको हम लोग इस सरकारी स्कीम नहीं कहते हैं, ये एक पब्लिक मूवमेंट है और जिसमें लोगों की पार्टिसिपेशन है, लोगों के द्वारा इसको चलाया जाता है। और एक अपने आप में एक जो है एक इतना बड़ा जिसमें डिसीजन है, रिजॉल्व लिया गया है कि हर घर में, चाहे वो गांव में हो, दूर दराज के इलाकों में हो, तो हर घर में जो है वो एक रनिंग वाटर जो है पाइप के थ्रू पहुंचाया जाएगा। और वो पाइप और वो जो पानी है वो केवल नॉर्मल पानी नहीं होगा, उसका एक स्टैंडर्ड भी फिक्स किया गया है कि बीआईएस का 10,500 स्टैंडर्ड का पानी होगा, कम से कम 55 लीटर पर कैपिटा पहुंचाया जाएगा और ये थ्रूआउट the year होगा। अगर ये थ्रूआउट the year नहीं होगा तो उसका मतलब वो फंक्शनल नहीं है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं functional household tap connection. तो हर घर में, हर रूरल हाउसहोल्ड में functional household tap connection जो है देने की शुरुआत की गई। और इसमें लद्दाख में इसको इम्प्लीमेंट करने में शुरुआत में काफ़ी दिक्कतें आई और काफ़ी स्टेलमेट रहा, काफ़ी प्रॉब्लम्स आई। सबसे बड़ी जो इशू आई, माइंडसेट की आई। जब यहाँ पर इस प्रोग्राम की शुरुआत की गई तो हमारे लोगों में ये धारणा थी कि ये काम नहीं हो सकता, ये काम पॉसिबल ही नहीं है और इस तरह के डिफ़िकल्ट टेरेन में, इतने कोल्ड वेदर में ये चीज़ें चल नहीं सकती। तो हमें सबसे पहली जो स्ट्रगल करनी पड़ी, लड़ाई करनी पड़ी, वो इस माइंडसेट को तोड़ने की थी। उसके बाद जब हम उस चीज़ के लिए हमारे अपने लोगों को तैयार कर पाए, इंजीनियर्स को तैयार कर पाए, तो उसके बाद अगली समस्या ये आई कि जो है, इसके लिए हमें शायद कोई विदेशी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी, कोई विदेशी सहायता की ज़रूरत पड़ेगी, या जो है बाहर से कोई एक्सपर्ट्स आएंगे, वो हमारे लिए DPRs बनाएंगे। तो हमें उसके लिए भी एक काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ी, लोगों को तैयार करना पड़ा और हमने जो लोकल नॉलेज है उसको इम्पोर्टेंस दिया। जो हमारे लोग और हमारे एम्प्लॉइज़ जो है शुरुआत से इस एरिया में काम करते रहे हैं, उनको इस समस्या का पता है और इवन कि जो हमारे गांव के लोग हैं उनको भी पता है कि पानी कैसे आ सकता है और क्या उसमें टेक्नोलॉजी लगाई जानी चाहिए। तो हमने उसी का सहारा लिया और उसको अपने लोगों को इनकरेज करके इसको जो है प्रमोट करने की कोशिश की। फिर DPR बनाए गए, फिर इन DPRs की जो है इवैल्यूएशन हुई और देन इसकी सबकी टेंडरिंग हुई। आज मुझे ये कहते हुए बहुत खुशी है कि लगभग सभी के सभी काम जो है वो अलॉटेड है, एक दो जगह पर छोड़ करके जहाँ हमारे जो है टेक्निकल रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। उसके बाद एक अगला इशू जो है मुझे फेस हुआ वो कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ हुआ कि कॉन्ट्रैक्टर्स जो है वो तैयार नहीं थे इस काम को करने के लिए। उनको संदेह था कि हमें पता नहीं पैसे मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, ये जो है कोई बाकी स्कीमों की तरह ऐसा तो नहीं होगा कि कहीं हमारा काम लटक जाएगा। फिर जब कॉन्ट्रैक्टर्स भी तैयार हो गए, काम भी हो गया, अलॉट भी हो गया, तो गांव वालों का रेजिस्टेंस हमें सामना करना पड़ा कि वो उन्होंने अपने खेतों में जो है वो पाइप डालने के लिए मना किया, उन्होंने बोला कि हमें घर में पानी नहीं चाहिए। लेकिन आज इन सभी बाधाओं को हम दूर कर पाए हैं और मुझे बहुत खुशी है ये बताते हुए कि लेह में जब इस प्रोग्राम की शुरुआत हुई तो लेह डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ 5.32% जो है लोग रूरल हाउसहोल्ड्स में ये पानी के कनेक्शन थे और करगिल में तो इससे भी कम, 1% से भी कम, 0.87% कनेक्शन थे। तो लद्दाख में अगर हम पूरे लद्दाख दोनों डिस्ट्रिक्ट्स को लेके देखें तो 3.31% ही घरों में जो है पानी के कनेक्शन थे। आज ये लगभग 28% के करीब करीब पहुंच चुका है और आज की तारीख में चूँकि सारा काम अलॉटेड है, पैसे की किसी तरह की कमी नहीं है, कॉन्ट्रैक्टर्स को भी कॉन्फिडेंस है, कम्युनिटी का बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है। गांव के लोग और हमारे पंचायती राज के लोग वो आकर के मिलते हैं और वो खुद हमें बताते हैं कि वो किस तरह से इस स्कीम को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो हमें पूरी उम्मीद है और जो रिजॉल्व किया है यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने कि 15 अगस्त 2022 तक हर ग्रामीण गाँव, रूरल हाउसहोल्ड में, जो कि लगभग हमारे पास 42,688 हैं, उन सभी को पानी का कनेक्शन हम दे देंगे। और पिछले कुछ समय में आपने देखा कि बहुत से ठंडे इलाकों में, न्योमा के इलाकों में, नुब्रा के इलाकों में, जहाँ पहले कभी लोग सोच भी नहीं सकते थे कि उनको घर में पानी आएगा, वो आज रनिंग वाटर उनको मिल रहा है। तो ये इसमें काफ़ी, इसमें जो है काफ़ी प्रोग्रेस हुई है और ये काम का मोमेंटम बना हुआ है। इसके लिए जो डेटा चाहिए वो हम आपको आज प्रोवाइड भी कर रहे हैं। साथ ही साथ जल जीवन मिशन की जो अपनी डैशबोर्ड है उसको कोई भी एक्सेस कर सकता है और इवन एक एक हाउस होल्ड के नाम तक देख सकता है ऑनलाइन जा कर के कि किसके घर में पानी का कनेक्शन है, नहीं है। बहुत से हमारे जो गांव हैं वो 17 के करीब जो कि 100% सैचुरेट हो चुके हैं, लेकिन तब तक उनको हम सैचुरेट नहीं मानते हैं जब तक कि गांव के लोग खुद ग्राम सभा करके इसको डिक्लेयर ना करें और सर्टिफिकेट जारी ना करें। तो इसमें पब्लिक का जो पार्टिसिपेशन है एक बहुत अहम है, क्योंकि इसे आगे भी, इस स्कीम को आगे जो है चलाने का काम भी पंचायतों का होगा। तो ये काम काफ़ी अच्छे से चल रहा है। साथ ही साथ में इसके तहत जो है स्कूल और आंगनवाड़ी को भी 100% कनेक्टिविटी देने का जो है प्रोसेस शुरू किया गया है। और लेह डिस्ट्रिक्ट में 100% स्कूल्स में और करगिल डिस्ट्रिक्ट में 85% स्कूल्स में जो है ये पानी का कनेक्शन पहुंच चुका है। साथ ही आंगनवाड़ी सेंटर्स में देखें तो लगभग 99.7% केवल एक आंगनवाड़ी सेंटर लेह में रह गया है जिसको कनेक्ट करना रह गया, बाकी सभी आंगनवाड़ी सेंटर्स में पानी का कनेक्शन दे दिया गया है। उसी तरह से करगिल के 81% स्कूल्स में जो है पानी, इसको आंगनवाड़ी सेंटर्स में पानी का कनेक्शन दे दिया गया है। साथ ही मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे जो पब्लिक डिस्ट्रिक्ट लैब्स हैं वो भी लोगों के लिए खुले हुए हैं। कोई भी अपने घर से पानी ला करके उन लैब्स में एक मिनिमम फ़ीस प्रिस्क्राइब की है चीफ इंजीनियर्स के द्वारा के, तो वो जो है जमा करके वो अपने पानी की टेस्टिंग करा सकते हैं। अभी हम इन लैब्स का NABL accreditation भी करा रहे हैं ताकि ये जो इनके जो रिपोर्ट्स हैं वो सर्टिफाइड माने जाएंगे और पूरी तरह से एक्सेप्टेबल होंगे। और उसके लिए जो भी सुविधाएं उन लैब्स में चाहिए वो दे दी जा गई हैं और साथ ही नए लैब्स बनाने का काम भी शुरू कर दिया गया है। इसके साथ ही पंचायतों को पूरी तरह से इन्वॉल्व किया गया है। हर गांव में जो है कमेटीज़ बनाई गई हैं और महिलाओं को भी इन्वॉल्व करके उनको टेस्टिंग की ट्रेनिंग दी गई है, जो वो खुद उनको field testing kit provide किए गए हैं ताकि वो पानी की टेस्टिंग अपने लोकल लेवल पे कर सकें। और मुझे बहुत खुशी है कि लद्दाख जो है कंट्री में one of the top most states है, जहाँ पर जो हमारे टारगेट्स हैं टेस्टिंग के वो लगभग हम पूरे कर रहे हैं। हर गांव, हर कस्बे में जो है हम पानी की टेस्टिंग कर रहे हैं और ये इसकी जो डिटेल्स है, डेटा है, जो रिलेवेंट आपके लिए होगा वो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जल जीवन मिशन लद्दाख में जो काम जो है ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ी सफलता है और मैं कहूँगा कि लोगों का जो सहयोग मिला है और कम्युनिटी पार्टिसिपेशन मिली है, हमारे जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जब उन्होंने इसको अपने हाथों में लिया है और इसको आगे बढ़ाया, तो उसकी वजह से हमें पूरी उम्मीद है कि अगले साल हम इस स्कीम को 100% सैचुरेट कर पाएंगे और हर घर में जो है पानी हम पहुंचा पाएंगे।
सर, रिसेंटली सुनने में आया है कि उमला गांव में 100% कवरेज हो चुका है, तो अभी सर्दी, मतलब सर्दियों में माइनस डिग्री और भी गिरेंगे, तो क्या आपको ये है कि सर्दियों में भी ये हुमला गांव में माइनस टेम्परेचर जनवरी में भी उनके घरों में
देखिए, बिल्कुल ये जो गाइडलाइन है, मैंने आपको इसीलिए पहले बताया कि पूरे साल पानी चलना चाहिए, तभी हम उसको कवरेज मानेंगे। हो सकता है अभी कुछ थोड़ी सी अभी भी उसमें काम बाकी हो, कनेक्शन हमने कर दिया, लेकिन अभी उसमें और भी सपोर्टिंग जो चीज़ें हैं वो लगानी बाकी हों, वो लगा दी जाएंगी। लेकिन ये जो है तभी इस स्कीम की सक्सेस होगी जब सर्दियों में भी हम पानी दे पाएंगे। हम लोग ये इस साल विंटर्स में इसको मॉनिटर कर रहे हैं और इसके लिए एक techno managerial committee बना दी गई है जो इसकी techno managerial assessment करेगी और देखेगी कि कहाँ पर और क्या हम इसमें इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो एक तरह से ये इस बार जो हमने किया है, ये एक तरह से हमारा अपना जो है, जो लोकल नॉलेज है, उसको लेकर के एक प्रयोग था और उसमें जो कोई कमी रह जाएगी, उसको आने वाले समय में भी उसको सुधार लिया जाएगा।
सर, टाउन एरियाज में काफ़ी सारे पॉकेट्स में अभी भी वाटर इश्यूज है और जहाँ पर पहले एक लद्दाख ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट चला था जिसके अंदर पाइपलाइंस बिछाई गई थी और टैप्स है सबके घर में, बट पिछले 2-3 सालों से उसमें पानी नहीं आ रहा है, सो उसको किस तरह से सॉल्व?
देखिए, अर्बन एरिया में जो पानी का प्रॉब्लम है वो बिल्कुल आप जो कह रहे हैं बिल्कुल जायज़ है। और ये प्रॉब्लम क्या रही है कि अभी तक इसकी होलिस्टिक जो है असेसमेंट कभी नहीं की गई, होलिस्टिक प्लानिंग नहीं की गई। और इसी को मद्देनज़र रखते हुए इस बार हमने 24/7 वाटर सप्लाई दोनों टाउन्स में देने के लिए प्लान शुरू कर दिया। इसके लिए हमने जो है एक RFP बना ली है, जो कि हम हमारे कंसल्टेंट हायर करके इसको जो है 24/7 जो है पानी सप्लाई हर घर में होगी, इसके लिए एक कंसल्टेंट हायर करेंगे। और इस RFP को जो हमारी CPHEEO है, Central Public Health Engineering Organisation है, उसको वेटिंग के लिए भेजा गया, तो वहाँ से वेटिंग होके आ गया। बहुत ही जल्द कंसल्टेंट्स जो है इन प्लेस होंगे और ये DPR बनने के बाद इस पे काम शुरू होगा। जब तक हम इसको होलिस्टिकली नहीं लेंगे तो इतने ठंड के रीजन में जो है वो पूरी तरह से पानी चला पाना संभव नहीं होगा। और ट्रायल के मोड पे, पायलट मोड पे हम, आपको पता है कि गंगलेस में इसको चलाया गया है और बहुत सक्सेसफुली वहाँ पर ये सिस्टम चल रहा है।
सर, जल जीवन मिशन में ये पता चला कि काफ़ी सारे दूर एरिया, जैसे स्किलबुचन एरिया है, वहाँ पे टेंडर का इश्यूज हो रहा है, तो इसको आप किस तरह से सॉल्व करेंगे सर?
देखिए, हमने सभी जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनके साथ बार बार मीटिंग की है, हमारे डिप्टी कमिश्नर साहबान ने, हमारे Honourable Chief Executive Councillor साहबान ने, और उनको मोटिवेट किया है, क्योंकि उनके पास भी काम बहुत ज़्यादा हो गया, एक साथ इतना काम आने की वजह से हमें sufficient tender response नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए भी तौर तरीके निकाले गए हैं और उन पे जो GFR में हमारे जो प्रोविजंस हैं उनको इन्वोक किया गया है, ताकि इवन कि जो अगर एक भी टेंडर आता है तो भी हम उसको अलॉट करते हैं। साथ ही साथ में जो है उनको कॉन्ट्रैक्टर्स को मोबिलाइजेशन एडवांस दिया जा रहा है, ताकि जो है कॉन्ट्रैक्टर्स इनकरेज हों और आएँ। और अभी कॉन्ट्रैक्टर्स की बॉडीज़ के साथ जो हमारी मीटिंग हुई है तो उन्होंने हमें अश्योर किया है कि वो सभी जगहों पर टेंडर करेंगे। तो पिछले दिनों जो कुछ पेंडिंग थे उसमें से काफ़ी कुछ निकल गए, दो चार गांव अभी भी रह गए, तो उसके लिए भी उन्होंने कहा है कि वो टेंडर करेंगे।
और दूसरा सर, ये जल जीवन मिशन में जो इलाके में जो बोरिंग वाला,
सर, जिस तरह से जल जीवन मिशन का जो करगिल में काम चल रहा है सर, कि इस सिलसिले में अभी यहाँ पे एक एप्रीहेंशन है लोगों में कि इलाका करसे जो करगिल का सबसे बड़ा पॉपुलेटेड एरिया है और एरिया के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा बड़ा है, उसमें सिर्फ एक ही जेई को अपॉइंट की, एक ही जेई के सुपरविजन में जल जीवन मिशन का जो काम चल रहा है वो चल रहा है। लिहाजा लोगों का कहना है कि जिस तरह से एक ही जेई अगर सुपरविजन में रहेगा तो काम जो सब स्टैंडर्ड, कहीं ना कहीं सब स्टैंडर्ड मटेरियल यूज हो सकता है। ऐसे में आम पंचायत और आम लोगों का यही मानना है कि इसमें कई और ज़्यादा अपॉइंट करने की ज़रूरत है। ये जो एरिया है वो राइट फ्रॉम मेंजी से परकाचिक तक का एरिया एक ही जेई कवर कर रहे हैं, इस पर आपका क्या टेक रहेगा सर?
देखिए, दो बातें हैं मैं आपको बताऊंगा कि एक तो हमने दोनों डिप्टी कमिश्नर साहबान को ऑथराइज़ किया है कि उनको एडिशनल मैन पावर जो भी लेनी है वो ले ले। आपको जैसा कि पता है लगभग 100 के करीब जेई हमने एडिशनल हायर किए हैं और लोगों को मुहैया कराए हैं, तो उनकी सपोर्ट ले सकते हैं और ज़रूर ले रहे होंगे। दूसरी बात है कि हर ब्लॉक में हमने block level committees बनाई है और हर गांव में विलेज लेवल कमेटीज़ बनाई है। ये कमेटी सिर्फ डिस्कशन करने के लिए नहीं है, बल्कि ये कमेटीज़ जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट करके मॉनिटरिंग भी करती है। और मुझे बहुत खुशी है, बहुत से मेरे पास ऑनरेबल बीडीसीज़ आते हैं और पंचायत के रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं और वो अपने एरिया का अपडेट देते हैं कि उन्होंने काम की खुद मॉनिटरिंग की है, खुद जाकर के उन्होंने गड्ढों को नापा है। तो जब तक लोगों की ओपिनियन, लोगों की पार्टिसिपेशन नहीं होगी, because area बहुत बड़ा है, आप कितनी भी मॉनिटरिंग कर लेंगे कहीं ना कहीं कोई कमी रह जाएगी। तो इसलिए लोगों की पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपके माध्यम से लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने अपने गांव में अपने अपने पंचायत को इन्वॉल्व करके अपने यहाँ के काम की मॉनिटरिंग ज़रूर करें। साथ ही साथ में हमारे पास मल्टीपल लेवल पर जो है वो चेकिंग का तरीका है। इसके लिए थर्ड पार्टी जो इंस्पेक्टर्स हैं वो अपॉइंट किए गए हैं। कोई भी पेमेंट बगैर थर्ड पार्टी इंस्पेक्टर के सर्टिफिकेशन के नहीं होती है। साथ ही साथ में chartered accountant and concurrent auditors लगाए गए हैं जो हर पेमेंट की जांच करते हैं और इसकी रिपोर्ट सीएजी को जाती है और वहाँ से ही हमें सर्टिफिकेट मिलता है कि ये पैसा ठीक तरह से खर्च किया गया है। उसके अलावा जैसा कि मैंने अभी जिक्र किया कि टेक्नो मैनेजरियल जो है असेसमेंट के लिए एक सेपरेट कमेटी बनाई गई है। साथ ही नेशनल लेवल ऑब्जर्वर्स आते हैं फंक्शनैलिटी चेक करने के लिए, तो उनकी भी विजिट ड्यू है। पहले एक चक्कर वो लगा चुके हैं, दूसरी विजिट ड्यू है, वो भी आने वाले हैं। तो उससे जो है वो हर जगह जा कर के चेक करेंगे। तो ये कांस्टेंट मॉनिटरिंग से ही ये काम जो है ठीक से तरीके से हो पाएगा। आप कुछ कह रहे थे?
जी सर, मैं ये कह रहा था, जो दूर दराज इलाकों में जो जल जीवन के अंडर बोरिंग करते हैं, तो कई जगह पे पाँच, छः, सात पाइप डाल के ना वो ठेकेदार पानी नहीं निकल रहा है बोल के छोड़ के चले जाते हैं, उस पे क्या होगा सर?
देखिए, ये जो अंडरग्राउंड वाटर का है, ये ground water board से हमने टेकअप किया हुआ है, हमने इसमें जो है उनकी मदद ले रहे हैं। लेकिन कहीं पर ऐसा होता है कि आपको जो है कुछ लगभग 4-5% जो है ड्रिल्स फेल हो जाते हैं, तो ये एक कॉमन फिनोमिना है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। अल्टरनेट सोर्स तो हमें डेवलप करना ही करना है।
और दूसरी चीज़, ये उमला गांव में 100% जल जीवन का कनेक्शन लगा हुआ अब कह रहा है, तो कुछ दिन पहले मैं स्टोरी करने के लिए गया था, उसमें कुछ घरों के लिए कनेक्शन नहीं है।
हाँ, जो मुझे बता, बताया गया है कि तीन चार घर है, उनके लिए कुछ पाइपों की ज़रूरत है, वो मुहैया करा दी गई है।
हाँ,
वो भी अभी उनको डिक्लेयर नहीं किया गया है, वो तो जो उन्होंने डेटा दिया है, इसीलिए मैंने कहा कि डिक्लेरेशन के लिए खुद गांव वालों को पंचायत की सब ग्राम सभा की मीटिंग करके खुद डिक्लेयर करना है।
हाँ, उसमें जो ठेकेदार ठेकेदार है तो वो घर जो जिन, जिन घर को पानी नहीं मिला उनको बोला था आप लोग जुगाड़ करके ये इंसुलेशन वाला पाइप ला अगर लाते तो हम कनेक्शन कर देंगे, नहीं तो हमारे पास पाइप खत्म हो जाए।
नहीं नहीं नहीं, वो जो है ऐसा कुछ नहीं है, वो ऐसा कुछ नहीं है। अगर इंडिविजुअल कोई केस है तो मैं डिप्टी कमिश्नर को बोलूँगा, एग्जामिन कर लेंगे।
जी
सर, कुछ जगहों पर ऐसा है कि पाइप को बिल्कुल ऐसे खुला छोड़ा गया है, मतलब
बिल्कुल, आप जल जीवन मिशन में कहीं भी ऐसा केस नहीं मिलेगा आपको। अगर ऐसा कहीं केस मिलता है जहाँ पानी खुला छोड़ा है और बगैर इंसुलेशन के खुला छोड़ा है, तो वो बिल्कुल आप हमारी नोटिस में लाइए, उसमें जो है सबके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है बिकॉज इसकी मल्टी लेवल जो मैंने कहा मॉनिटरिंग है, वो गाँव वाले खुद अपने सामने खड़े होकर के इसको इम्प्लीमेंट करवाते हैं।
और, और एक चीज़ सर, ये उमला गांव में जो पानी 24 घंटा चालू रखना पड़ता है, नहीं तो अगर कोई पानी बंद कर देता तो जम जाता है। तो पानी छोड़ने के लिए जहाँ जिस जगह से किसी घर वालों के तो ज़मीन है उसके उस पर हम वो लोग छोड़ के रख देते हैं, किसी को जगह नहीं है तो वो लोग बंद कर देते हैं तो उस पर जम हो जाता है उसको।
देखिए, ये सब चीज़ें जो है ये सब टेक्निकल इश्यूज़ हैं जिसका समाधान धीरे धीरे करके किया जा रहा है। और आपको मैं बताऊं कि इसमें केवल आ, पानी का कनेक्शन देना नहीं है, बल्कि मैंने कहा साफ़ सुथरा पानी का कनेक्शन, और साथ ही साथ में इसमें टेक्नोलॉजी जो है हम और भी जोड़ेंगे। इसमें ग्रे वाटर मैनेजमेंट का भी एक पार्ट है कि जो पानी जनरेट होगा उस पानी को कैसे मैनेज किया जाएगा, तो इसके लोगों की कैपेसिटी बिल्डिंग का पार्ट है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ये तो अभी हमने बस इम्प्लीमेंटेशन की शुरुआत की है, तो स्कीम जैसे जैसे आगे बढ़ेगी इस तरह की समस्याएं बहुत सी जो कि मैंने पहले कहा कि आएंगी, उनका समाधान किया जाना है।
सर, आखिर में अगर कोई हाउस होल्ड चाहते हैं कि उनके पास जो ड्रेनेज का कोई फैसिलिटीज नहीं है तो उनको पानी का कनेक्शन नहीं चाहिए, वॉलंटरी बोलेंगे तो फिर क्या एडमिनिस्ट्रेशन की?
नहीं, देखिए, हम पानी का कनेक्शन तो उनके यहाँ लगाएंगे, अगर वो बंद करना चाहे तो उसको वो बंद कर सकते हैं। और साथ ही साथ कि स्वच्छ भारत मिशन में जो ग्रामीण में जो है उनको मदद मुहैया कराई जा रही है और नरेगा में मदद मुहैया कराई ताकि जो ग्रे वाटर है, ड्रेनेज का सिस्टम है, वो डेवलप कर सके। वो भी एक पार्ट है इस स्कीम का।